है दोस्तों, चलिए एक मिनट रुकिएगा क्योंकि हम लोग एल्बो का डिज़ाइन करने वाले हैं। तो पीवीसी एल्बो वन इंची पाइप है ये, तो इसका हम लोग मोल्ड बना रहे हैं। मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, ये देखो। तो मुझे एक बार कंफर्म करना पड़ेगा कि आवाज़ ठीक से आ रही है कि नहीं, ठीक है। Okay, one minute. Hello hello, ठीक है, चलो आवाज़ ठीक आ रही है। मैंने एक बार चेक कर लिया है, मैंने खुद का अपना लेक्चर एक बार देख के चेक कर लेता हूँ कि आवाज़ ठीक से आ रही है कि नहीं, है ना। तो इस मोल्ड को हम लोगों ने कितना बना लिया था, जितना भी बना लिया था देख लेते हैं। इतना बना लिया था भाई हमने, इसको इतना बना लिया था, ठीक है। ये पीवीसी एल्बो मोल्ड है, ठीक है। तो कितना है, एट केवीटी का हम लोगों ने बनाया था। इसके अंदर हम लोग रनर फीड सिस्टम बना लिया था। तो बेसिकली ये लेक्चर फोर है, इसके तीन लेक्चर पहले आपको देखना पड़ेंगे, ठीक है। तो तीन लेक्चर जो है वो पहले आप देख लीजिए ताकि आपको समझ में आ जाएगा कि हमने इसको कैसे बनाया है। कैलकुलेशन वगैरह मैंने आपको इसमें नहीं बताई है, कैलकुलेशन के लिए आपको कोर्स करना पड़ेगा। कोर्स करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक आपको मिल जाएगी, कुछ नंबर्स मिल जाएंगे, वहाँ पर आप मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो फॉर द कोर्स डिटेल, ठीक है। चलो देख लेता हूँ आवाज़ भी ठीक से आ रही है। मेरा फ़ैन थोड़ा सा ज़्यादा चल रहा था तो फ़ैन को मैंने थोड़ा सा कम कर दिया है, ठीक है, ताकि आवाज़ आपको प्रॉपर तरीके से आए, ठीक है। चलो कंट्रोल जे करके मैं इसको कर देता हूँ, थोड़ा सा ट्रांसलेंस कर देते हैं। ट्रांसलेंसी मतलब ट्रांसपेरेंट कर देते हैं इसको, तो आपको दिखेगा इसका गेट पॉइंट कहाँ पर है। देखो ये रहा, ठीक है, ये इसका गेट अंदर से जा रहा है, ठीक है, अंदर से जा रहा है, मतलब कि कौन सा गेट है, टनल गेट है। कौन सा गेट है हमारे पास, टनल गेट है, ठीक है। जब हम लोग लेक्चर खत्म करेंगे उसके लास्ट के पाँच मिनट आपसे थोड़ा सा कन्वर्सेशन करना चाहूँगा मैं, ठीक है। तो चलिए, ठीक है, तो इतना हम लोगों ने क्रिएट कर लिया था। अब क्या करते हैं, इसको कंट्रोल जे करके फिर से मैं क्या कर देता हूँ, इसको ट्रांसलेंसी इसकी कम कर देता हूँ, उसको फिर से हम लोग सॉलिड बॉडी बना देते हैं। तो top plate, cavity plate, core plate और यहाँ पर ये क्या है, स्पेसर। तो एक काम करते हैं, ये वाली प्लेट और ये वाली प्लेट को पहले आपस में हम लोग क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं, ठीक है। जोड़ना तो पड़ेगा आपको, नहीं जोड़ोगे तो कैसे काम चलेगा, ठीक है। चलो यहाँ से इसको और इसको, ठीक है, इसको और इसको, इसको जोड़ देते हैं। ये हो गया, यहाँ पर गाइड पिलर हो गए, ठीक है। गाइड पिलर के अंदर आपको कुछ ग्रुप्स भी काटना पड़ेंगे, ग्रुप्स काटना बहुत जरूरी है, जैसा मैंने आपको बताया था इसके अंदर ऑयलिंग वगैरह के काम आ जाता है, ठीक है। एक सिंपल सा सिस्टम है, इसके अंदर कुछ ग्रुप्स कटे रहेंगे तो इसके अंदर ऑयलिंग वगैरह अच्छे से होगी और इसका स्लाइड अच्छे से होगा, एक सक्शन क्रिएट नहीं हो पाएगा, ठीक है। सक्शन क्रिएट होने से बचाने के लिए भी हमको कुछ ग्रुप्स काटना पड़ते हैं। तो इसके अंदर मैं एक काम कर देता हूँ, वन मिनट, ठीक है।
यहाँ से इसको ट्यूब दे देता हूँ, वन मिनट, ट्यूब वन एम एम का, ठीक है, वन एम एम का ट्यूब हो गया। कंट्रोल टी करके इसको मूव कर देता हूँ जरा, ठीक है, इसको कर दिया ओके। कंट्रोल टी करके फिर इसको कॉपी कर देते हैं और इसको मैं पीछे ले जाता हूँ, ठीक है, इसको कर दिया मैंने ओके, ठीक है। इसको कर देते हैं मिरर ज्योमेट्री, तो उस वाला ऑब्जेक्ट पे भी चला जाएगा ये। First plane, second plane, okay. अब चारों को सिलेक्ट कर लेते हैं, वन टू। इसको जब ये कंप्लीट हम लोग इसको मिरर कर देंगे तो मिरर करने के बाद इसको उस पिलर में से हम कर देंगे सब्सट्रैक्ट, ताकि एक ग्रूव क्रिएट हो जाए, ठीक है। तो ये ग्रूव जरूरी होता है फॉर द ऑयलिंग। यहाँ से इसको कर देते हैं सब्सट्रैक्ट, अप्लाई, इसमें से भी हटा देते हैं इसको, अप्लाई, इसमें से भी हटा देते हैं, ठीक है। थोड़ा सा धीरे धीरे आज बनाएंगे ताकि आप आसानी से समझ सको, ठीक है। चलो इसको कर देते हैं ओके। यहाँ पर इस ये वाली प्लेट को और ये वाली प्लेट को मैं फिर से इधर ले लेता हूँ, यहाँ से इसको सिलेक्ट करते हैं, यहाँ से इसको ले लेते हैं, उसको हटा देते हैं, ठीक है। ज़्यादा फास्ट तो नहीं हुआ। इसको करते हैं सब्सट्रैक्ट, वन टू थ्री और ये फोर। तो ये क्या है, इसके ग्रुप्स बन गए यहाँ पर, ये मतलब इसके कुछ पॉकेट क्रिएट हो गए। यहाँ से मैं इसको करता हूँ कीप टूल ऑन, तो हमारे जो पिलर हैं वो भी आपके पास वापस आ जाएंगे। तो बेसिकली इसको अगर आपको निकालना हो, डिस, डिसमेंटल करना हो, तो डिसमेंटल करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आप इसको यहाँ से निकाल सकते हो, देखो पीछे से, ठीक है ना, तो इसको यहाँ से निकाल सकते हो। अगर मैं इसको इसके साथ फिट कर दूं, इसको अगर इसके साथ पिलर को अगर मैं प्लेट के साथ फिट कर दूं तो ये फिट हो गया। इसके पीछे कौन सी प्लेट लग जाएगी, टॉप प्लेट। टॉप प्लेट इसके पीछे लग गई, इसके पीछे अगर टॉप प्लेट लग गई तो ये ऑलरेडी फिक्स हो गया। कंट्रोल जे करके मैं एक बार ट्रांसपेरेंट करके बता देता हूँ आपको, ये देखो हो गया फिक्स, ठीक है। इसको थोड़ा और फिक्स करना है, अच्छे से फिक्स करना है, तो एक काम करते हैं, इसके ट्रांसलूसेंसी को कम करते हैं, यहाँ से इसको हटाते हैं और यहाँ पर मैं एक काम करता हूँ, एक स्केच लेते हैं, ठीक है। अब जो गाइड पिलर जो आपको मार्केट में जो आपको रेडीमेड जो मिलता है वो वाले शेप का मैं गाइड प्लेयर आपके लिए बनाने वाला हूँ, ठीक है, देखिएगा, ठीक है।
ठीक है, इससे करते हैं एक्सट्रूड, यहाँ से करा जीरो, टेन एम एम ऊपर कर देते हैं और इसको कर दिया मैंने ओके। इसको इसके साथ कर देते हैं यूनाइट, यहाँ से लिया यूनाइट, इसको इसके साथ कर देते हैं यूनाइट, यूनाइट, यूनाइट। ठीक है, इसको करेंगे सब्सट्रैक्ट, इसको कर देते हैं सब्सट्रैक्ट और ऑफसेट ले लेते हैं, कितना एम एम का, zero point five M M maximum, ज़्यादा मतलब पर साइड वन एम एम हो जाएगा। ठीक है, इसको मैं कर देता हूँ लेंथ दे देता हूँ और इसको मैं यहाँ से पीछे भी ले लेता हूँ जैसा कि माइनस टेन, और यहाँ से कर देते हैं subtract in which body, in top plate. ठीक है, ये देखो। ठीक है, अगर मैं इसको फिर से उस प्लेट को, टॉप प्लेट को अगर मैं उधर लेके जाऊंगा तो ये किस तरह से होगा, कंट्रोल जे एच करके मैं, कंट्रोल एच करके मैं इसको एक सेक्शन व्यू काट के दिखाऊं आपको, देखो। ठीक है, तो आपका पिलर किस तरह से दिखेगा आपको, इस तरह से। ठीक है, ये वाला पिलर हो गया, ये देखो ये पिलर का लेंथ हो गया। पिलर का लेंथ क्या होता है, कंपोनेंट की हाइट प्लस टेन एम एम और तो फिफ्टीन परसेंट आपको क्लियरेंस लेना पड़ता है। ठीक है, ठीक है, तो देखो यहाँ से अगर फॉर एग्जांपल अगर पैंतीस एम एम का चालीस एम एम का कंपोनेंट की हाइट है तो आपको दस पंद्रह एम एम आपको एक्स्ट्रा लेना पड़ेगा, ताकि पिलर और गाइड बुश, जो गाइड बुश होगा और गाइड पिलर होगा उनका अलाइनमेंट पहले हो कोर और केविटी के इंप्रेशन से पहले। ठीक है, चलो ठीक है, एक बार मैं आपको वायर फ्रेम में भी करके बता दूं तो आपको थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो ये कौन सा पोर्शन है, ये पोर्शन है टॉप पोर्शन। ठीक है, आप इसको बोल सकते हो फिक्स्ड हाफ, क्या बोलोगे इसको, फिक्स्ड हाफ। ठीक है, ये देखो फिक्स्ड हाफ है, और ये कौन सा हाफ है, मूविंग हाफ। इधर वाला जो पोर्शन है मूविंग हाफ है, इधर कौन सा पोर्शन है, फिक्स्ड हाफ। ठीक है, तो कैविटी साइड है ये, तो वापस से सॉलिड कर लेते हैं। अब हमको यहाँ पर दोनों प्लेटों को आपस में जोड़ना है, क्योंकि इसको आपस में जोड़ना पड़ेगा और इधर से इसको मुझे आपस में जोड़ना पड़ेगा। ठीक है, ये दो चीजें हैं जिनको आपस में आपको जोड़ना पड़ेगा। ठीक है, चलो जोड़ देते हैं, लेकिन जोड़ने के लिए हमको टेम्परेरी जॉइंट का इस्तेमाल करना पड़ेगा। Temporary joint means Allen bolting, click करते हैं, ओके कर देते हैं। ठीक है, चलो यहाँ पर एक काम करते हैं, यहाँ पर मैंने स्केच करा, यहाँ से मैं एक काम कर लेता हूँ, इसको वायर फ्रेम में कर लेते हैं, तो मुझे कुछ स्केच बनाने के लिए पॉइंट्स मिल जाएंगे। ठीक है, तो क्या करूँ मैं बताओ, यहाँ पर मैं इसको बोल्टिंग कर दूं, इधर करना है या इधर करना है, लेकिन जो भी आप बोल्टिंग करोगे वो उधर भी होना चाहिए। तो मैं एक बार उधर वाला पोर्शन देख लेता हूँ। यहाँ पर गाइड पिलर ये रहे, ये स्पेसर ब्लॉक है ना, यहाँ पर स्पेसर ब्लॉक तो मैं इस डायरेक्शन में करूंगा। इस डायरेक्शन में क्यों? क्योंकि मुझे इसी डायरेक्शन में बोल्टिंग चाहिए ताकि दोनों साइड एक ऑफसेट मुझे सही तरीके से मिल सके, मतलब सीडी जो सेंटर होता है वो मुझे सही तरीके से मिले। तो इसी डायरेक्शन में मैं इसकी बोल्टिंग को करूंगा, ठीक है। यहाँ पर मैं देता हूँ पचास का डिस्टेंस, ठीक है। इसको करते हैं ओके। यहाँ से मैं ले लेता हूँ एक, ठीक है, इसको ले लेते हैं, ओके कर देते हैं, ठीक है। यहाँ से इसको कर देते हैं मिरर, ठीक है। देखो मिरर कमांड का इस्तेमाल आप मैं इसलिए करता हूं ताकि आपको सीडी जो सेंटर सर्कल है वो आपको किसी भी चीज़ का बहुत अच्छे से मिले, ठीक है, ताकि मैन्युफैक्चरिंग के दौरान प्रॉब्लम ना होने। तो मैन्युफैक्चरर जो होता है, जो डेलकैम पे या फिर Nx Unigraphics पे जो प्रोग्राम बनाते हैं प्लेट के और जो उसको मैन्युफैक्चरिंग करते हैं ना, वो आपको अच्छा डिज़ाइनर नहीं बोलेंगे। लेकिन उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सभी के सीडी और सीडी सेंटर जो होते हैं वो सभी को अच्छे से बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसको कर देते हैं, चलो बोल्टिंग कर देते हैं। पॉइंट्स मिल गए मुझे, एक और दो प्लेट दोनों में बोल्टिंग करना है हमको, ठीक है। यहाँ से लेते हैं होल, ठीक है। कौन सी बोल्टिंग करना है, कौन से किससे जोड़ोगे, काउंटर संग से तो नहीं जोड़ोगे, काउंटर संग से नहीं जोड़ेंगे हम, इसको जोड़ेंगे काउंटर बोर से, ठीक है। टेम्परेरी जॉइंट है, ठीक है। काउंटर बोर कितने का देना है, यहाँ पर दे देते हैं एम सिक्सटीन का, और कम का देना है तो और कम का दे दो, हमारे पास ऑप्शन है एम ट्वेल्व का कम हो जाएगा, देखो कम हो रहा है। यहाँ पर एक चीज ध्यान रखना कि जब भी आप इसको जोड़ोगे या फिर आप इसको जब को जब भी आप इसको दोनों को जोड़ते हो ना, तो यहाँ पर आपको कूलिंग पहले से डिसाइड कर लेना चाहिए। अगर यहाँ पर आपने कूलिंग डिसाइड कर ली, ठीक है, तो ऐसा नहीं हो कि आपके कूलिंग के जो पाइप जा रहे हैं कूलिंग के पाइप में आपका ये इंटरसेक्ट हो रहा है, जो थ्रेडिंग वाला पोर्शन है ना बोल्ट में, वो इंटरसेक्ट हो रहा है, तो ये इंटरसेक्ट नहीं होना चाहिए। तो आपको कूलिंग लाइन के बारे में पहले से पता रहना चाहिए कि कूलिंग कहाँ से निकालने वाले हो, ठीक है। तो कूलिंग फॉर एग्जाम्पल मैं अगर यहाँ से निकालूंगा तो मेरे पास जगह है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ से निकालूंगा तो देखो यहाँ से निकालने से कोई मतलब ही नहीं बनता है ना, यहाँ से निकालना पड़ेगा आपको, ये वाला, ये वाला पोर्शन आप कूलिंग निकाल लोगे, ठीक है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो ठीक है, तो एक काम करते हैं, एम ट्वेल्व नहीं एम सिक्सटीन देना चाहते हो तो एम सिक्सटीन दे दो। इसकी लेंथ को मैं अगर थोड़ा सा बढ़ा सकता हूँ तो बढ़ा भी, बढ़ा भी सकते हैं, बढ़ा देते हैं इसकी लेंथ को। यहाँ से जाते हैं डेप्थ, और डेप्थ को कर देता हूँ मैं चालीस, तो देखो थोड़ा सा डिस्टेंस कम हो रहा है क्या, हाँ मे बी डिस्टेंस कम हो रहा है, तो इसको मैं थोड़ा सा कम कर देता हूँ, थर्टी कर देते हैं और इसको ओके कर देते हैं, ठीक है। चलो अभी ओके नहीं करते हैं, सभी पॉइंट को मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, वन टू और थ्री, और फोर्थ पॉइंट हमने पहले सिलेक्ट कर लिया था, इसको कर दिया मैंने ओके, ठीक है। ये हो गई बोल्टिंग। अब इसमें एक और चीज होती है, वो होती है डॉवेल। तो डॉवेल आपको हमेशा हर मोल्ड में बनाना होते हैं, ठीक है, for the better alignment of two plates, ठीक है। डॉवेल क्यों यूज होते हैं, ताकि आप दो या दो से ज्यादा अधिक प्लेटों को या फिर ऑब्जेक्ट्स को आप आपस में सही तरीके से अलाइन कर सको, सेंटर टू सेंटर आप अलाइन कर सको, इसके लिए आप डॉवेल बनाते हो, ठीक है। तो मैं आपको एक डॉवेल बना के बता देता हूँ यहाँ पर।
चलो यहाँ पर क्लिक करते हैं और ओके कर देते हैं, ठीक है। मैं एक डॉवल बना के बताऊंगा आपको। डॉ-, डॉवल जो भी रहेगा 8 का, 12 का, 10 का, जो भी आपको लेना है वो डॉवल आप ले सकते हो। तो मैं यहाँ पर एक डॉवल ले लेता हूँ 50 के डिस्टेंस पे। यहाँ से भी मैंने 50 लिया था, यहाँ पर भी मैंने 50 लिया, ठीक है। चलो यहाँ पर एक डॉवल ले लेते हैं, कितने का ले लें बताओ, 12 का ले लें। 12 का देखो कम हो जाएगा, लेकिन ठीक है 12 का ही ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि डॉवल हम लोग यहाँ पर लेने हैं, चा-, लेने वाले हैं 4 डॉवल, ठीक है। इसको कर देते हैं एक्सट्रूड, ठीक है। यहाँ से करा इसको एक्सट्रूड, इसको कर दिया ओके, यहाँ से कर दिया इसको 0 और इसको मैंने कुछ लेंथ दे दी 60, ओके। चलो चलो 50 तक, ठीक है। दोनों प्लेटों को अलाइन करने के लिए हमको देना है, जैसे मैंने आपको बताया। इसको कर देते हैं सब्सट्रैक्ट, चलो नन कर देते हैं और यहाँ से ओके कर देते हैं, ठीक है। यहाँ से कर दिया इसको सब्सट्रैक्ट, इसमें से इसको सब्सट्रैक्ट कर देते हैं। चलो इसको अभी सब्सट्रैक्ट नहीं करते, एक काम करते हैं, चलो एक बना के बता रहा हूँ, इसमें से इसको भी सब्सट्रैक्ट, सब्सट्रैक्ट कर देते हैं। यहाँ से इसे कर दिया subtract, keep tool on, okay, और इसमें से इस डबल को फिर से सब्सट्रैक्ट कर देते हैं और ओके कर देते हैं। तो बेसिकली क्या है, ये दोनों के बीच में एक पेन की तरह काम करता है, ठीक है। देखो दोनों प्लेट की तरह, दोनों प्लेट के बीच में एक पेन की तरह काम करेगा, देखो ये, ठीक है। दोनों प्लेटों को आपस में जोड़ के रखेगा। इसका जो होल होता है वो होता है एच सेवन, क्या होता है, एच सेवन, ठीक है। चलो यहाँ से इसको दे देता हूँ मैं कुछ चैम्फर 1 का, ओके, ठीक है, ठीक है। आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा ये, ठीक है। अच्छा फीचर करना है तो यहाँ से मैंने लिया मिरर फीचर, ठीक है। तो फीचर कौन सा था, मैंने किया था एक्सट्रूड और सब्सट्रैक्ट, दोनों का कर देता हूँ 1 और 2, अप्लाई, ठीक है। फिर से कर देते हैं फीचर 1 2 और 3, ठीक है। यहाँ से कर देते हैं ओके, देखो चारों तरफ हो गए, ठीक है। तो यहाँ पर इसको भी कर देते हैं चैम्फर और इसको भी कर देते हैं चैम्फर, ठीक है, ओके। कंट्रोल जे करके इसको, अ, कलर दे देते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल डॉवेल के लिए अगर स्टैंडर्ड देखा जाए तो पिंक कलर का आपको अधिकतर डॉवेल दिखेगा किसी भी इंडस्ट्री के लिए, तो इसको मैं कर देता हूँ पिंक कलर, और ताकि आपको एक डिफाइन हो जाए कि ये वाला जो होल है बेसिकली वो डॉवेल है। यहाँ पर डॉवेल की पोजीशन आपने ये दी है तो वहां पर भी आप डॉवेल की पोजीशन कुछ भी दे सकते हो जो आपको ठीक लगे, ठीक है। जरूरी नहीं कि ये वाली पोजीशन देना है, ठीक है, लेकिन डॉवेल देना जरूरी है। यहाँ पर मैंने बोल्टिंग कर दी, एक बार मैं आपको इसको वायर फ्रेम करके बता देता हूँ। देखो ठीक है, अगर वायर फ्रेम में देखें ऐसे तो कभी भी आपने किसी भी मोल्ड की प्लेट का अगर, अ, ड्राफ्टिंग देखी होगी तो ड्राफ्टिंग आपको कुछ इस तरह की नजर आएगी। ठीक है, लेकिन अभी इसके पीछे के अगर मैं सभी पार्ट्स को भी अगर जोड़ दूं तो आपको थोड़ा सा अलग सा पोर्शन नजर आएगा। ठीक है, चलो ये हो गया, इसको कर देते हैं। ठीक है, तो अब ये वाले पोर्शन में हम लोग कुछ बना देते हैं। चलो ठीक है, देखते हैं क्या चीज़ इसके अंदर कर सकते हैं हम लोग अभी। तो यहाँ पर इसको हमने फिक्स कर दिया, इसको इधर से फिक्स कर देते हैं, यहाँ से वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पर ये वाला पोर्शन फिक्स होगा। यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ हाइड, इसको भी कर देते हैं हाइड। ठीक है, डॉवल को भी हाइड कर देते हैं। देखो ये वाला पोर्शन, ठीक है, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने आपको बोल्टिंग के लिए कहा था। ठीक है, तो इसमें से पहले सब्सट्रैक्ट करना पड़ेगा, ये वाला होल सब्सट्रैक्ट करना पड़ेगा, ये रहा, इस होल को कर देते हैं सब्सट्रैक्ट। देखो यहाँ से कर देते हैं एक्सट्रूड, यहाँ से लिया सिंगल कर्व, वन टू थ्री और ये फोर। ठीक है, इसको कर दिया ओके। यहाँ से करा इसको सब्सट्रैक्ट, पहले इस बॉडी में से कर देते हैं चारों को, तो एक बार में हो जाएगा। ठीक है, और इनमें से भी मुझे करना पड़ेगा इसको, तो इसको भी सब्सट्रैक्ट कर देते हैं। ठीक है, बाद में तो करना ही पड़ेगा, तो अभी कर देते हैं इसको, इसको कर देते हैं ओके यहाँ से, और इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, और यहाँ पर कर देते हैं अप्लाई। ठीक है, इसको भी क्लिक करते हैं, यहाँ पर भी क्लिक करते हैं, और यहाँ से इसको सिलेक्ट करते हैं और इसको कर देते हैं ओके। ठीक है, देखो ये हो गए। अब इसकी फिर से बोल्टिंग करनी है, तो वहां पर कितने की बोल्टिंग करी थी हमने, एम ट्वेल्व की बोल्टिंग करी थी ना यहाँ पर, तो यहाँ पर भी एम ट्वेल्व की बोल्टिंग करते थे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, बना देते हैं यहाँ पर एम ट्वेल्व की बोल्टिंग कहाँ से, यहाँ से ऐसा था, और यहाँ से भी हम लोगों को ऐसे ही करना है। ठीक है, चलो इस पर क्लिक करा, ओके कर दिया। ठीक है, यहाँ से एक सेंटर से मैं एक स्केच ले लेता हूँ, कितना डिस्टेंस पे लेना है, फिफ्टी के डिस्टेंस पे लेना है। ठीक है, चलो यहाँ से कर देते हैं। ठीक है, एक दो, और फिर, फिर से मैं सेंटर ले लेता हूँ एक्स एक्सिस, इसको कर दिया मैंने ओके, यहाँ पर कर दिया मैंने इसको फिनिश। ठीक है, चार बोल्टिंग देना है, चारों बोल्टिंग दे दें। ठीक है, चारों बोल्टिंग देने के बाद मैं आपको कुछ बताना चाहूँगा, तो वो भी आप एक बार थोड़ा सा सुन लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। यहाँ से इसको क्लिक करते हैं, चलो वन मिनट, इसको मैं अनसेलेक्ट करता हूँ और इस पर क्लिक करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये इसकी बोल्टिंग हो गई, देखो ये यहाँ पर टच कर रहा है ना, इसकी डिस्टेंस को थोड़ा सा कम कर देते हैं, एंड पे जाते हैं और यहाँ पर इसकी डिस्टेंस को मैं कर देता हूँ 25 और कम करना हो तो 20, ठीक है। इसको कर दिया मैंने अप्लाई, ठीक है, 2 हो गए और यहाँ पर 1 और ये 2, इसको कर दिया मैंने ओके, ठीक है। तो इस पर बोल्टिंग हो चुकी है, ठीक है। यहाँ पर अगर आपको डॉवल देना है तो डॉवल भी आप दे दीजिए, इसके डॉवल आपको यहाँ देना पड़ेंगे क्योंकि इन दोनों को आपको आपस में जोड़ना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पर डॉवल देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। क्यों नहीं पड़ेगी आपको डॉवल देने की जरूरत? उसका कारण है, उसका कारण ये है क्योंकि यहाँ पर आप क्या कर सकते हो कि ये वाला जो पोर्शन है, ये वाला जो होल है, आपको जो ये होल दिख रहा है, यहाँ पर आप ट्यूबलर डॉवल दे सकते हो। दो तरह की डॉवल होती है, एक सॉलिड डॉवल होती है, एक ट्यूबलर डॉवल होती है। कंट्रोल एच करके आप इसको ट्यूबलर डॉवल दे सकते हो। यहाँ पर देखो ये वाला खाली पोर्शन दिख रहा है आपको, तो यहाँ पर तो कुछ पोर्शन आने वाला है, बुश तो पीछे खत्म, खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या दे सकते हो, ट्यूबलर डॉवल का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है, ताकि ये इससे अलाइन रहेगी, ठीक है। यहाँ पर मैं जाता हूँ और इसको, चलो इसको एक काम करते हैं यहाँ पर, और इसको मैं कर देता हूँ सेव, ठीक है। एक बार सेव करना जरूरी होता है, बीच में भी आप सेव करते रहो तो सेव करने से क्या रहता है कि आपकी फाइल सही तरीके से सेव हो जाती है। बीच में अगर लाइट वगैरह चले जाए, इन्वर्टर खराब हो जाए, कोई भी हो जाए, है ना। चलिए एक काम करते हैं, इसको नो फिल्टर सिलेक्शन कर लेते हैं, यहाँ पर इसको करते हैं ओके। तो मैंने इसको सेव कर दिया है, ठीक है। चलिए तो देख लेते हैं कितने लोग हमारे चैनल को अभी देख रहे हैं राइट नाउ. तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो, लेकिन मैसेज करने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी है, ठीक है। तो आप मुझे यहाँ पर कुछ क्वेश्चन पूछना हो तो क्वेश्चन पूछ सकते हो, और जो भी आपको PVC Elbow Pipe के बारे में जो जानकारी लेना है वो चीज़ कर सकते हैं, क्योंकि अभी हम लोगों ने स्लाइडर नहीं बनाए हैं, अभी हम लोगों ने उसका मोल्ड बेस कंप्लीट किया है, तो कोई भी चीज़ अगर आपको पूछना है तो मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। चलिए तो एक काम करते हैं, सबसे पहले मैं आपको कुछ चीज़ बता दूं यहाँ पर। तो यहाँ पर हमारे पास कुछ है Nx mold design से रिलेटेड। तो यहाँ पर plastic mold design का कोर्स अगर आपको करना है तो उसके लिए double eight seven one five double one nine seven five पे आप मुझे कॉल कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो। तो whatsapp पे मैसेज कीजिए ताकि आप whatsapp, whatsapp पे उसका सिलेबस भी पा सकते हो, ठीक है। ड्यूरेशन 30 डेज का ऑनलाइन लाइव लेक्चर मैं प्रोवाइड कराता हूँ, गूगल लाइव, गूगल पे, गूगल लाइव मीट क्लासेस में आपको प्रोवाइड कराता हूँ, lecture recording, stand folder course और component with source file, okay, for the practice. पाँच सौ रुपये इसका रजिस्ट्रेशन फीस है for securing seat, okay. Nx Unigraphics का कैड नॉलेज होना जरूरी है for the plastic mould design course. अगर नहीं है तो Nx Unigraphics का कोर्स आप पहले ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। चलिए तो Nx Unigraphics के कोर्स के बारे में भी मैं आपको बताना चाहूँगा, कुछ इन्फॉर्मेशन कुछ है मेरे पास, बता देता हूँ आप लोगों के लिए। सॉरी, फिर से एक बार यहाँ पर इसको करना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा, ठीक है। देखो यहाँ पर Nx Unigraphics का है, तो इसके अंदर कुछ प्रैक्टिस सेट हम लोग साथ में देखेंगे कोर्स के दौरान। 15 दिन का कोर्स रहता है, 15 डेज का कोर्स रहेगा, ठीक है। तो 15 डेज का लाइव लेक्चर का कोर्स रहेगा जिसमें हम लोग सभी कमांड्स वगैरह सभी चीज़ें देखेंगे स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। और mold design का कोर्स है तो mold design भी, तो Nx Unigraphics का नॉलेज आपको होना जरूरी है plastic mold design का कोर्स करने के लिए, ठीक है। कैड सॉफ्टवेयर का नॉलेज होना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो Nx Unigraphics course आप पहले कर सकते हो अगर आपको नहीं आता है, अगर आपकी गुड स्किल है तो आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, पहले आ, आपको क्या करना है, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो हमारा ये मोल्ड का कोर्स है, तो मोल्ड के कोर्स करने के लिए Nx Unigraphics आपको करना जरूरी है, जैसा मैंने आपको बताया, ठीक है। अगर आप कुछ एक्सक्लूसिव बेनिफिट चाहते हैं तो यूट्यूब पे जाइए और यहाँ पर आप चैनल डालोगे TechDesign Study, तो TechDesign Study पे जाके आप ज्वाइन बटन ले सकते हो, ज्वाइन बटन कर सकते हो। उसके अंदर आपको कई एक्सक्लूसिव कुछ वीडियो मिलेंगे। ज्वाइन बटन जब आप करोगे, यहाँ पर ब्रॉन्ज, सिल्वर, गोल्ड, डायमंड जो भी आप लेना चाहते हो ले सकते हो। सबके अलग-अलग कुछ ना कुछ बेनिफिट्स हैं। सिल्वर, अगर मिनिमम आप सिल्वर का अगर बटन ज्वाइन करते हो तो आपको इसके अंदर बहुत सारे एडवांस्ड टूल डिजाइनिंग के वीडियो होंगे जो आपको मिलेंगे, जो, जो कि ओनली फॉर मेंबर्स के लिए हैं, ठीक है। जो मेंबर्स, अ, पहले से हैं सिर्फ उन लोगों के लिए है, ठीक है। तो आप ज्वाइन कर सकते हो कभी भी, आपको जहां पर ज्वाइन करके, ठीक है, जो भी लेवल आपको लेना हो मेंबरशिप का वो आप ले सकते हो, ठीक है। चलिए यहाँ पर मैं बता देता हूँ आपको फिर से, इसको मैं कर देता हूँ क्लोज। चलिए, और यहाँ पर इस मोल्ड पे हम लोग फिर से वापस आ जाते हैं, ठीक है। और एक और चीज़, अगर आपको मुझे thanks देना है तो thanks दे सकते हो यहाँ से, और सपोर्ट कर सकते हो, कर दो यार सपोर्ट, ऐसा नहीं है। तो फिर <coughs> चलिए, मोल्ड का आपके लिए इतनी मेहनत करना पड़ती है तो इतना तो कर सकते हो, है कि नहीं। चलिए यहाँ पर एक काम करते हैं, इसको मैं ले लेता हूँ सॉलिड बॉडी, कंट्रोल ए, इस पर कर देते हैं हाइड और इसको कर देते हैं ओके, ठीक है। तो हम लोगों ने कितना मोल्ड बना लिया है, एक बार वायर फ्रेम में करके देख लें। देखो ये देखो, इतना बना के हम लोगों ने इसको कंप्लीट कर लिया है, देखो, ठीक है। अब इसके अंदर हम लोगों को क्या बनाना है, इसके अंदर बनाना है कुछ स्लाइडर, ठीक है। स्लाइडर किसके लिए बनाना है, ये वाले पोर्शन के लिए। इसको भी जरा मैं इसके अंदर से सब्सट्रैक्ट कर दूं, ठीक है। सब्सट्रैक्ट अगर हो जाएगा तो अच्छा रहेगा। ये देखो, ये भी इंसर्ट भी सब्सट्रैक्ट करना पड़ेंगे, क्यों, क्योंकि इसके हमने कॉलर दे के रखे हैं, ठीक है। ये देखो, एक ये वाला भी बचा है, इसको भी करते हैं और क्लिप टूल करके ऑन करके रखा है, इसको क्या कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करते हैं, ठीक है। चलो, इसके लिए स्लाइडर बनाना है तो स्लाइडर बना देते हैं। देखो अभी मैं आपको कंसेप्ट बता देता हूँ कि स्लाइडर बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। तो इसके लिए स्लाइडर बनाने के लिए मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले क्लिक करते हैं, यहाँ पर देखते हैं और इसको वायर फ्रेम में देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर ओके, क्लिक करते हैं और ओके, ठीक है। सबसे पहले इसका अंडरकट का लेंथ देना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, जो भी अंडरकट का लेंथ है वो देखना पड़ेगा और ये मूवमेंट कितना करेगा वो देखना पड़ेगा। तो दोनों जो, अ, अंडरकट का लेंथ और उससे ज़्यादा आपको इसका मूवमेंट देखना पड़ेगा। तो अंडरकट का लेंथ प्लस दो से तीन एम एम आप ज़्यादा इसको एक्स्ट्रा ट्रेवल कराओगे तो ये ट्रैवलिंग लेंथ होगा, ये वाला यहाँ से लेकर यहाँ तक का पोर्शन ट्रैवलिंग लेंथ होगा, तो ये आपको ट्रेवल करवाना पड़ेगा इसको, ठीक है। ट्रेवल करवाने के लिए एक एंगल कैलकुलेशन होता है जिसको बोलते हैं स्लाइडर कैम एंगल कैलकुलेशन, ठीक है। तो स्लाइडर कैम एंगल कैलकुलेशन की वहां पर आपको जरूरत पड़ती है, लेकिन मैं आपको डायरेक्ट स्लाइडर बना के बताऊंगा, ठीक है। चलो तो एक काम करते हैं, इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ, इसको भी यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं कर देता हूँ स्लाइडर आपको बनाए, बना के दिखाता हूँ, ठीक है। तो स्लाइडर कैसे बनाएंगे वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। चलो यहाँ पर क्लिक करते हैं, ठीक है, इस पर क्लिक किया, इसको कर दिया मैंने ओके, ठीक है। यहाँ से मैं इसको ले लेता हूँ, ठीक है, इसको कर देते हैं नो फिल्टर सिलेक्शन और उसको कर देते हैं सिक्सटी, सिक्सटी फाइव कर देते हैं और ओके कर देते हैं, ठीक है। यहाँ से कर देते हैं इसको एक्सट्रूड, ठीक है। अभी मैं रैंडमली, अ, सिलेक्ट कर रहा हूँ, कोई अभी कैलकुलेशन का इस्तेमाल नहीं किया है मैंने, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ नीचे तक, इसको कर देता हूँ मैं ओके। यहाँ से थोड़ा सा इसको यहाँ तक ले जाते हैं, ठीक है, इसको कर देते हैं ओके, ठीक है। ये देखो, ठीक है। चलो इसमें से इसको मैं सब्सट्रैक्ट कर दूं, ठीक है, इसको कर दिया सब्सट्रैक्ट, इसको कर दिया मैंने ओके। इसमें से इसको भी सब्सट्रैक्ट कर दूं, ठीक है, तो इसमें से इसको भी कर देता हूँ सब्सट्रैक्ट और ये कर दिया मैंने ओके, ठीक है। तो मान के चलो कि इसको मुझे बनाना है पूरा कंप्लीट, ये स्लाइडर के लिए है, ये पूरा स्लाइड करेगा इसके ऊपर, ठीक है। ये क्या है पोर्शन, ये क्या करेगा इसके ऊपर स्लाइड करेगा, कंट्रोल टी करके <coughs> ये करेगा स्लाइड, यहाँ से ये करेगा इसको स्लाइड, ठीक है। इसके अंदर मैं एंगल, जो एंगल होते हैं वो नहीं इसके अंदर मैं क्रिएट कर रहा, ठीक है। जो एंगल होते हैं उसको वो क्रिएट नहीं कर रहा मैं इसके अंदर, इसको डायरेक्ट स्लाइडर बना रहा हूँ। स्लाइडर कैसे डायरेक्ट बना रहा हूँ, ठीक है, तो मैं बताता हूँ। इसमें एंगल केम का इस्तेमाल करूंगा मैं। फॉर एग्जांपल ये ले लिया मैंने, ठीक है, इसके दो सेंटर ले लेता हूँ, ठीक है, समझना इसको। यहाँ पर मैं दो सेंटर लेता हूँ, ठीक है, क्या लेता हूँ, दो सेंटर। कैसे, देखो बताता हूँ। चलो <coughs> चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं, ओके कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक सेंटर से मैंने एक पॉइंट लिया, ठीक है, इन दोनों का एक सेंटर ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ से इस दोनों का एक सेंटर ले लिया मैंने, ठीक है। तो यहाँ पर एक हो गया प्लेन, इसको कर दिया मैंने ओके। चलो यहाँ पर मैं एक प्लेन ले लेता हूँ और इसको कर देते हैं by point, point and direction, centre में पॉइंट लिया और ओके कर दिया, ठीक है। देखो यहाँ पर एक लाइन ले सकता हूँ मैं अब, ठीक है। इसको कर दिया मैंने, इस पे कर दिया मैंने स्केच, ठीक है। इसको कर देते हैं ओके, चलो ठीक है। जो भी मैंने एंगल जो सिलेक्ट करा है, जो भी मेरे पास एंगल आया है, उस एंगल को मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, ठीक है। जैसे कि फॉर एग्जांपल मेरे पास जो एंगल आया है वो एंगल आया है इतना, ठीक है। फॉर एग्जांपल एंगल जो मेरे पास आया है, एंगल मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ से इसको क्लिक करते हैं, इस एज को क्लिक करते हैं और यहाँ पर मैं एंगल ले लेता हूँ कि मेरे पास एंगल जो आया है वह है फॉर एग्जांपल 25 डिग्री, ओके, 25 डिग्री या फिर 23 डिग्री, चलो 23 डिग्री का आया, ठीक है, 23 डिग्री का, और इसको कर देता हूँ मैं ओके, ठीक है। इसको कर दिया मैंने ओके, इसको मैं आगे तक ले लेता हूँ, चलो ठीक है, इसको आगे तक ले लिया, इसको पीछे तक ले लेते हैं यहाँ से, ठीक है, इसको कर दिया मैंने ओके। चलो इसको मैं यहाँ पर बना देता हूँ ट्यूब, यहाँ पर बना देते हैं इसको ट्यूब 1 और 2, इसको कर देते हैं 16, इसको कर दिया मैंने ओके, 1 मिनट, ठीक है, चलो ठीक है। एक पिन बना दी मैंने, फॉर एग्जांपल एक पिन बना दी सिक्सटीन, सिक्सटीन के डाया की, ठीक है। अब इसको मैं दे देता हूँ चैम्फर। अब जो इसके अंदर जो स्लाइडर मूवमेंट करेगा ना, वो ये वाला मूवमेंट करेगा, देखो ये वाला, देखो बताता हूँ कैसे, देखो ये वाला पोर्शन दिख रहा है आपको, ठीक है, यही मूवमेंट करने वाला है इसके अंदर, ठीक है। देखो कैसे ये वाला, इसको मैं थोड़ा सा ऊपर ले जाता हूँ, यहाँ से कर दिया इसको ऊपर, ठीक है, इसको कर दिया ओके, यहाँ से कर दिया इसको फिनिश, ठीक है। इसका प्रॉपर एंगल कैलकुलेशन हमको करना पड़ता है, तो एंगल कैलकुलेशन मैंने आपको यहाँ पर बताया नहीं है क्योंकि एंगल कैलकुलेशन में टाइम लगता है, ठीक है। तो आपको एक तरीका बताया है मैंने कि आप किस तरह से इसको बनाओगे, ठीक है। तो इसका एंगल कैलकुलेशन आपको करना पड़ता है, ठीक है। चलिए ये चीज़ हो गई, यहाँ से कर दिया मैंने इसको 2, ठीक है, इसको कर दिया मैंने ओके, ठीक है, इसको कर दिया मैंने, यहाँ से रेडियस दे देता हूँ कुछ, ठीक है, ओके कर दिया, ठीक है। ये किसके अंदर मूवमेंट करेगा, ये वाला पोर्शन किसके अंदर मूवमेंट करेगा, इसको मैं यहाँ से अभी कुछ भी नहीं कर रहा, ठीक है, यहाँ से इसको मैं कर देता हूँ मिरर ज्योमेट्री 1 और ये स्पेसिफिक ये और सेंटर वाले प्लेन से देखो दो, दो प्लेट है, दो, अ, पिंस आ चुकी हैं, ठीक है। किसके अंदर मूवमेंट करेगी वो, इन इसके अंदर, ठीक है। इसकी पोजीशन कहाँ पर रहेगी, देखो यहाँ पर। अगर मैं पूरे को बताऊं आपको, देखो इसके सेंटर में मूवमेंट करेगा वो, ये देखो इसके सेंटर में यहाँ पर मूवमेंट करेगा ये, ठीक है, ये देखो, ठीक है, ये देखो। अब इसमें से भी मैं सब्सट्रैक्ट कर देता हूँ उसको, ये देखो 1 2, इसको कर दिया मैंने ओके, ठीक है, ये देखो, ठीक है। इसके अंदर मैं रेडियस प्रोवाइड करा देता हूँ, ठीक है, ये कर दिया ओके, ठीक है। ये वाला जो पोर्शन रहेगा इसके अंदर भी हमको कुछ यहाँ से होल देना पड़ेगा, यहाँ पर इसको भी मुझे कुछ प्रोफाइल यहाँ से काटना पड़ेगी, जैसे कि ये वाला इसको, ठीक है, ये देखो, ठीक है, इसको कर दिया मैंने ओके, ठीक है। इसमें से भी कुछ प्रोफाइल इस तरह से काटना पड़ेगी मेरे को, जो कि होल के बराबर रहेगी। यहाँ पर ये वाली प्रोफाइल इसके अंदर से काटना पड़ेगी ताकि इसके अंदर ये टच ना हो। बता देता हूँ मैं, इस पर क्लिक करा, ओके कर दिया, यहाँ पर इस पर क्लिक किया, ओके कर दिया, ठीक है। तो इसके लिए हमको कैलकुलेशन करना पड़ती है, तो कैलकुलेशन करने के लिए आपको कोर्स को ज्वाइन करना पड़ेगा, क्योंकि कैलकुलेशन इसकी बड़ी है, एक लेक्चर में पूरा कंप्लीट नहीं कर सकता, ठीक है, ठीक है, उसके लिए पूरा एक लेक्चर लगेगा समझाने के लिए, ठीक है। ऐसा कर दिया, यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ ट्रिम, ओके कर दिया, यहाँ से कर दिया इसको मिरर, स्केच, सेंटर लाइन ले लेते हैं, सेंटर लाइन, सेंटर लाइन, ठीक है, ठीक है। यहाँ से इसको कर देते हैं सब्सट्रैक्ट, ठीक है, सब्सट्रैक्ट कर देते हैं इस बॉडी में से, यहाँ से हो गया सब्सट्रैक्ट। तो आपको एक तरीका समझ में आया होगा कि किस तरह से हम लोग इसको बनाने वाले हैं, ठीक है। ये देखो, ठीक है, ये अब ये मूवमेंट कहाँ पर करेगा, इसके यहाँ पर मूवमेंट करेगा, ठीक है। इसके अंदर ये बेसिकली गाइड रेल भी बनेगी, यहाँ पर ये गाइड रेल भी बनेगी, यहाँ पर इसके आगे तक हम लोग गाइड रेल ले जाएंगे, गाइड रेल भी आगे ले जाएंगे, और गाइड रेल के साथ साथ इसके अंदर एक लिमिट प्लेट बनेगी। क्या बनेगी, एक लिमिट प्लेट, ठीक है। तो यहाँ तक जो कि आगे तक जाएगी, ठीक है, लिमिट प्लेट बनेगी जो कि आगे तक जाएगी, ठीक है।
चलो, तो एक कंसेप्ट आपको समझ में आया होगा कि किस तरह से हम इसको बनाने वाले हैं और किस तरह से इसका स्लाइडर मैकेनिज्म काम करेगा। तो ये एंगल पिन जो होती है, एंगल पिन के लिए हमको कैलकुलेशन लगती है, तो कैलकुलेशन की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो इसके कैलकुलेशन को निकालने के लिए आपको कुछ स्पेसिफिक फॉर्मूले भी लगेंगे, ठीक है। तो वो चीज़ थोड़ी सी ज़रूरी होती है। तो जैसा मैंने आपको बताया था, डिज़ाइन मतलब बेसिकली कैलकुलेशन होता है। विदाउट कैलकुलेशन आप किसी भी चीज़ को डिज़ाइन नहीं कर सकते, ठीक है। चलो देख लेता हूँ, वन मिनट। सर मुझे श्रिंकेज और डेंसिटी का चार्ट चाहिए। ओके, अच्छा, सेंड करो ना प्लीज़ रिजवान, रिजवान। ओके, आप बहुत स्पीड है आपकी सॉफ्टवेयर पे, कमांड बढ़िया है आपकी, जैसे फास्ट कैसे सीखिएगा। अच्छा ओके ठीक है, मैं अपनी स्पीड थोड़ी सी कम कर लूँगा। मोल्ड का कंसेप्ट एकदम क्लियर है। ओके केतान केम एक्चुएशन, ओके आप क्या पूछना चाहते हो मुझे थोड़ा समझ नहीं आया, लेकिन आपकी अपनी स्पीड में थोड़ी सी कम कर लूँगा, डोंट वरी, ठीक है। और मुझे श्रिंकेज का डेंसिटी का चार्ट चाहिए। श्रिंकेज श्रिंकेज एंड डेंसिटी का चार्ट वैसे काय के लिए चाहिए आप मुझे ये बताइएगा पहले, ठीक है रिजवान जी। ठीक है, आपको इतना समझ में आया होगा जितना मैं मैंने मोल्ड आपको बताया है। कंसेप्ट बेसिकली मैंने आपको समझाया है कि कंसेप्ट किस तरह से काम करेगा यहाँ पर, ठीक है, किस तरह से आप इसका मोल्ड को कंप्लीट बनाओगे, ठीक है। चलिए मैं देख लेता हूँ, आपसे थोड़ा सा कन्वर्सेशन कर लेते हैं, ठीक है। तो बताइए श्रिंकेज का चार्ट मैं आपको बता देता हूँ, वन मिनट। श्रिंकेज का जो चार्ट है वो मैं आपको बता देता हूँ, वन मिनट। यहाँ पर मेरे पास जो कोर्स का कुछ मटेरियल है तो कोर्स के मटेरियल में से ही मैं आपको निकाल के थोड़ा सा कुछ बता देता हूँ, तो आपको थोड़ा सा समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए ये देखो, ये वाला जो चार्ट का, ये जो आपको चार्ट दिख रहा है थर्मोप्लास्टिक श्रिंकेज चार्ट। तो बेसिकली हम लोग थर्मोप्लास्टिक मटेरियल का यूज करते हैं for the plastic, for the moulding, ठीक है। तो यहाँ पर ये चार्ट दिख रहा है आपको plastic मटेरियल का, जिसमें ABS, polystyrene, PS, nylon, acrylic, polycarbonate, यहाँ पर सभी मटेरियल आपको दिख रहे हैं। तो परसेंटेज में सभी के यहाँ पर दिया हुआ है, तो परसेंटेज में 0.4 से लेकर 0.6% तक, ठीक है। और यहाँ पर 4 माइक्रोन से लेकर 6 माइक्रोन, 0.4% से लेकर 0.6% क्या हुआ, मतलब 4 माइक्रोन से लेकर 6 माइक्रोन, क्योंकि एक एम एम में कितने माइक्रोन होते हैं, 1000 माइक्रोन होते हैं, सबको पता है। इतना नहीं पता होगा तो फिर इंजीनियरिंग करने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। चलो, तो यहाँ पर सभी के लिए श्रिंकेज चार्ट दिया हुआ है। जैसे पीपी मटेरियल है तो पॉलीप्रोपिलीन के लिए क्या दिया है, 1 से लेकर 2%, ठीक है। 1 से लेकर 2% मतलब कितना हुआ, 10 माइक्रोन से लेकर 20 माइक्रोन तक, है कि नहीं। अगर मैं बोलूं 1000 माइक्रोन का 1% कितना हुआ, तो 1000 माइक्रोन का 1% तो 10% हुआ ना, सॉरी 10 माइक्रोन हुआ ना, है ना। एक परसेंट कितना हुआ, हजार माइक्रोन का एक परसेंट दस माइक्रोन हुआ, तो दो परसेंट कितना हो गया, बीस माइक्रोन हो गया, ठीक है, समझ में आया। जीरो पॉइंट जीरो जीरो फोर मतलब कितना हुआ, चार माइक्रोन। जीरो पॉइंट जीरो जीरो सिक्स मतलब कितना हुआ, छह माइक्रोन, ठीक है। सब बेसिक कंसेप्ट है, सबको समझ में आना चाहिए। श्रिंकेज वैल्यू के बारे में मैं आपको पहले बता चुका हूं, आपको थोड़ा समझ में और आ जाएगा। स्केल बॉडी से हम लोग श्रिंकेज वैल्यू लेते हैं, किससे लेते हैं, स्केल बॉडी से। तो श्रिंकेज का एक फॉर्मूला होता है सिंपल सा, shrinkage divide by hundred plus one, shrinkage divide by hundred plus one. तो जितना भी श्रिंकेज है मटेरियल का, जब plastic मटेरियल का जो भी आप यूज कर रहे हो, तो two percent, for example two percent है, two percent divide by hundred plus one कर दो। अगर मान के चलो टू परसेंट की जगह अगर कुछ दूसरी वैल्यू रखोगे आप, तीन परसेंट रखोगे, तो क्या वैल्यू आएगी यहाँ पर बताओ मुझे कितना है, एक बार कैलकुलेशन करके बता दो। देखो यहाँ पर आएगी तीन डिवाइड बाय वन हंड्रेड, कितना आया zero point zero three plus one कर दो, कितना आया वन पॉइंट जीरो थ्री, तो ये कितना हो जाएगा वन पॉइंट जीरो थ्री हो जाएगा ना, ठीक है ना। तो सिंपल सी चीज है, ठीक है। चलो और क्या पूछ रहे हो बताओ। मैट, मैट है, मैट के हिसाब से श्रिंक होगा ना, मैट मटेरियल, मटेरियल के हिसाब से श्रिंक होगा, या ऑफकोर्स मटेरियल के हिसाब से ही श्रिंकेज वैल्यू आपको लेना है, और मटेरियल के हिसाब से ही श्रिंकेज वैल्यू चेंज होती है, ठीक है। अगर मटेरियल आप चेंज करोगे ना तो श्रिंकेज वैल्यू भी चेंज होगी, जैसा कि मैं यहाँ पर बता रहा हूँ आपको। देखो मटेरियल अगर यहाँ पर एबीएस मटेरियल है तो श्रिंकेज वैल्यू की परसेंटेज क्या होगा, जीरो पॉइंट फोर से लेकर जीरो पॉइंट सिक्स परसेंट होगा ना। और अगर वहीं पर अगर पीपी मटेरियल है तो पीपी एक से लेकर दो परसेंट है, है कि नहीं। अगर मान के चलो पीसी मटेरियल है तो पीसी मटेरियल का अलग परसेंटेज रेंज है, जीरो पॉइंट सिक्स से लेकर जीरो पॉइंट एट परसेंट तक, है कि नहीं। हर मटेरियल के लिए अलग अलग श्रिंकेज वैल्यू होता है, ठीक है। चलो और बताइए क्या क्वेश्चन पूछना है आपको, ठीक है। जो भी क्वेश्चन पूछना है आपको श्रिंकेज वैल्यू से लेकर या फिर मटेरियल से रिलेटेड या प्लास्टिक से रिलेटेड कोई भी चीज़ अगर आपको जानना है तो आप मुझे मैसेज करके कर मैसेज कर सकते हो। लेकिन मैसेज करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी है। अपने दोस्तों को, अगर आप फाइनल ईयर में पढ़ रहे हो या फिर सेकंड ईयर थर्ड ईयर में पढ़ रहे हो इंजीनियरिंग के, तो आप उनको भी शेयर कर सकते हो चैनल, ताकि वो भी इस चीज़ का नॉलेज ले सकें, ठीक है। तो टूल डिज़ाइन से रिलेटेड अभी मैं कुछ और लेक्चर लेके आने वाला हूँ, बहुत अच्छे अच्छे, इवन शीट मेटल के ऊपर भी हम लोग काम करेंगे, एचपीडीसी के ऊपर भी हम लोग लेक्चर लेके आएंगे, ठीक है। तो बताइए मुझे, ठीक है। यहाँ पर आपको कुछ समझ में आया, यहाँ पर कुछ पॉइंट्स हैं, रिक्वायर्ड इन्फॉर्मेशन टूल डिज़ाइन, ठीक है। डिज़ाइन टूल डिज़ाइन करने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, ये इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर इसमें से कोई भी पॉइंट्स अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। देखो यहाँ पर टनेज, मोल्डिंग मशीन का टनेज कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो सबके लिए अलग-अलग कैलकुलेशन होती है। Short capacity injection moulding machine के कैटलॉग में दी होती है, टाई बार डिस्टेंस भी इंजेक्शन मोल्डिंग मशीन के कैटलॉग में दी होती है, लेकिन उसके लिए आपको टनेज ऑफ मशीन को कैलकुलेट करना पड़ता है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, कंपोनेंट का डिज़ाइन आपके पास, उसका प्रोजेक्टेड एरिया आपके पास होना चाहिए। तो एक स्पेसिफिक फॉर्मूले में जब आप उस वैल्यू को रखोगे तो उस मशीन का टनेज वैल्यू निकल जाएगा, ठीक है। चलो ठीक है, समझ में आया इतना? ठीक है, और साथ में क्या होता है कि इसमें से कोई भी क्वेश्चन अगर आपको पूछना है तो आप मुझे पूछिए, अगर बताइए कुछ भी, अगर कोई भी चीज़ पूछना है इसमें से, ठीक है। कोर और केविटी सबको पता है कि, कि केविटी और कोर। चलिए चलिए एक बार एक्सट्रूजन और एयर मोल्ड, एयर मोल्ड कैसे डिजाइन करते हैं। एक्सट्रूजन मोल्ड और एयर मोल्ड दोनों अलग है। बेसिकली जो एक्सट्रूजन जो मेथड होती है इसके से हम लोग लंबे लंबे पाइप बनाते हैं। आपको पता होगा कि लंबे लंबे पाइप कैसे बनते हैं, तो पाइप बनाने के लिए हम लोग है ना एक्सट्रूजन मोल्डिंग का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो अगर आप मेरे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हो तो सुपर स्टिकर और सुपर चैट इसका इस्तेमाल करके आप मेरे चैनल को सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पर जो भी स्टिकर वगैरह लेना है आप ले सकते हो और सपोर्ट कर सकते हो, जितना भी सुपर चैट का इस्तेमाल करके आप मुझे सपोर्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप सुपर चैट ले सकते हो, जितने भी आपको अमाउंट का सुपर चैट लेना है वो आप लेकर कर सकते हो, ठीक है। तो वो डिपेंड करता है आपके ऊपर, अगर आपको मेरा लेक्चर पसंद आता है तो, ठीक है। चलिए इसमें से अगर कोई चीज़ आपको जाननी है, जैसे यहाँ पर मोल्ड बेस के पार्ट हैं, मोल्ड बेस के पार्ट तो अभी आपको पता ही होंगे, top plate, bottom plate, top plate और बॉटम प्लेट का साइज दोनों का एक ही जैसा होता है, ठीक है ना। यहाँ पर कोर प्लेट है, केविटी प्लेट है, कोर प्लेट, केविटी प्लेट, और यहाँ पर जो ब्लू कलर की प्लेट दिख रही है ना, ये केविटी बैक प्लेट है, ठीक है ना। ये वाली जो प्लेट है ना, ये स्टीपर प्लेट है। स्टीपर प्लेट किसके लिए यूज होती है? कंपोनेंट को इजेक्ट करने के लिए, कंपोनेंट को इजेक्ट करने के लिए। गाइड पिलर और गाइड बुश किस लिए यूज होते हैं? फॉर द बेटर और the for the proper alignment of core and cavity, core and cavity, ठीक है। ए प्लेट और बी प्लेट क्या है यहाँ पर? केविटी प्लेट और कोर प्लेट, ठीक है ना। ये स्पेसर ब्लॉक है। स्पेसर ब्लॉक क्या होता है कि इसके बीच में इजेक्शन सिस्टम, जो इजेक्टर ग्रिड होती है वो मूवमेंट करती है, ठीक है। रिटेनर पिन क्या होती है? रिटेनर पिन बेसिकली क्या होती है कि इजेक्टर ग्रिड को वापस अपनी होम पोजीशन पे लाने के लिए काम में आती है, ठीक है। चलो parting line selection, parting line selection कैसे करते हैं? गुड क्वेश्चन। चलो पार्टिंग लाइन सिलेक्शन के बारे में मैं आपको थोड़ा सा बताता हूं कि पार्टिंग लाइन सिलेक्शन कैसे हम लोग करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मेरे पास एक कंपोनेंट है, ये वाला कंपोनेंट, ठीक है। इस कंपोनेंट को मैं थोड़ा सा इधर ले लेता हूँ, ठीक है। तो ये देखो, तो इस कंपोनेंट में आप ध्यान से देखोगे तो इस कंपोनेंट में मैं पार्टिंग लाइन सिलेक्शन कैसे करूं, मतलब पार्टिंग लाइन कैसे इसके अंदर बना बताऊं कि मैं पार्टिंग लाइन कहां से जाएगी, है कि नहीं। तो देखो इसमें क्या है कि इसमें अंडरकट कहां पर आ रहा है। अगर मैं इस कंपोनेंट को इस तरह से रखता हूं केविटी में तो अंडरकट कहां बन रहा है? अंडरकट जो बन रहा है वो कहां बन रहा है? यहां पर बन रहा है, यहाँ पर बन रहा है ना। देखो अगर मैं कंपोनेंट को इस तरह से टॉप व्यू में रखूं तो कंपोनेंट अंडरकट कहाँ बनेगा? यहाँ बनेगा, ठीक है। यहाँ से ऊपर से निकल जाएगा टॉप में से। देखो टॉप में से तो मैं टॉप प्लेट में ऊपर निकाल दूंगा और यहाँ से ये स्लाइडर निकलेगा, क्योंकि अंदर का पोर्शन बनाना है ना आपको। चलो कंट्रोल एच करके देखते हैं, कंट्रोल एच, ठीक है, ये देखो, तो यहाँ से ये वाला क्या हो गया, अंडरकट हो गया। अब ये अंडरकट हो गया तो इसका मतलब है कि इसका जो हाफ पोर्शन है वो कहाँ पर जाएगा, इसका हाफ पोर्शन कहाँ जाएगा, इसका हाफ पोर्शन जाएगा कोर साइड में, ठीक है। और यहाँ पर कोर साइड में से ही इसका स्लाइडर बनेगा, ठीक है। अगर मैं इसकी, अगर मैं टॉप व्यू में इसको अगर ऐसे रखता हूँ, टॉप व्यू में ऐसे रखता हूँ, तो यहाँ पर हमारे पास एक ऑप्शन होता है किसका, सिल आउट कर्व का। तो यहाँ पर कर्व में जाते हैं और एक्सट्रैक्ट कर्व में जाते हैं और यहाँ पर सिल आउट कर्व लेते हैं। सिल आउट कर्व पे क्लिक किया और इस कंपोनेंट को एक बार सिलेक्ट कर लिया और ओके कर दिया। तब अब आपको समझ में आएगा कि पार्टिंग लाइन कहाँ बनेगी। देखो इसमें पार्टिंग लाइन कहाँ बन रही है, ये बन गई इसकी पार्टिंग लाइन। देखो दिख रही है पार्टिंग लाइन, ये देखो। जो भी आपका टॉप व्यू है, टॉप व्यू को रखकर, टॉप व्यू को रख के आपको कंपोनेंट का अगर पार्टिंग लाइन निकालनी है तो आप एक्सट्रैक्ट कर्व पे जाओ, सिलेक्ट कर्व पे क्लिक करो, कंपोनेंट को सिलेक्ट कर लो, ठीक है। तो आपको एक अपनी पार्टिंग लाइन समझ में आ जाएगी, बेसिकली इसकी पार्टिंग लाइन बनने कहाँ वाली है। तो इसकी पार्टिंग लाइन कहाँ बनेगी, देखो ये वाला जो पोर्शन रहेगा ना, ये इसकी पार्टिंग लाइन बनेगी, ठीक है। नहीं समझ में आया, पार्टिंग लाइन बता दूं कहाँ है, देखो ये देखो, अगर इसके अंदर देखोगे तो देखो पार्टिंग लाइन वहीं बनी है जहां मैंने बताई थी आपको। देखो ये देखो, यही है पार्टिंग लाइन, क्योंकि पार्टिंग लाइन बेसिकली क्या होती है, कोर और केविटी वाला पोर्शन जहां पर मैट करता है वही पार्टिंग लाइन होती है। बाकी इसको तो मैंने यहाँ पर प्रोफाइल स्टेप लिया है, ये देखो प्रोफाइल लिया है यहाँ पर मैंने इसको, ठीक है ना, ये देखो, ठीक है, पार्टिंग लाइन तो यही बनी, देखो ये रहा पार्टिंग सरफेस, ठीक है ना। चलो फिर से क्वेश्चन है, कोई क्वेश्चन पूछो अगर, ठीक है, समझ में आया पार्टिंग लाइन सिलेक्शन का, पार्टिंग लाइन को सिलेक्शन कैसे करते हैं। कोई भी और दूसरा क्वेश्चन पूछना हो तो पूछ सकते हो, मैं तुरंत अभी बता दूंगा, ठीक है। जैसा कि मैंने बताया जो लाइव लेक्चर है तो लाइव लेक्चर में पाँच से छः मिनट दस मिनट जो है तो वो मैं आपको देता हूं ताकि आप मुझसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सको, ठीक है। तो कोई भी क्वेश्चन है तो पूछिए आप मुझसे। नहीं भाई स्पीड में नहीं बताऊंगा, बताइए, कोई भी क्वेश्चन पूछना हो तो पूछ सकते हो मुझे, कोई भी क्वेश्चन हो मैं इंजेक्शन मोल्डिंग से रिलेटेड आप मुझे लिख के पूछ सकते हो, ठीक है। पार्टिंग लाइन का मैंने अभी बताया आपको, ठीक है। केतन शाह जी समझ में आया आपको किस तरह से पार्टिंग सिलेक्शन हम लोग करते हैं या फिर पार्टिंग लाइन को कैसे डिसाइड करते हैं हम लोगों को। पार्टिंग अगर किसी कंपोनेंट की पार्टिंग लाइन निकालना है तो वो कैसे लेंगे। अच्छा, किसी को भी कंप्लीट अगर कोर्स करना है तो नीचे नंबर दिख रहा है, पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे नंबर दिख रहा है, व्हाट्सएप पे आप मुझे मैसेज कर सकते हो फॉर गेटिंग mold course का सिलेबस, ठीक है। सिलेबस अगर आपको चाहिए तो आप ले सकते हो, ठीक है। अच्छा, सिलेबस मैं आपको एक बार बता दूंगा कंप्लीट, या तो आप मुझसे क्वेश्चन पूछ रहे हो बताइए। तो सिलेबस अगर आपको एक बार जानना है तो मैं सिलेबस आपको एक बार फिर से बता देता हूँ। ये रहा सिलेबस, और कंप्लीट सिलेबस मैं आपको दिखा देता हूँ कि हम लोग उसमें क्या कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा और हेल्प जो हो जाएगी। देखो TechDesign Study, Plastic mould design thirty days course, ठीक है। यहाँ पर ये देखो live Google Meet, video lecture theory, video lecture design, video study material in PDF, assignment भी होते हैं उसके अंदर, practice component, source file mould और रिकॉर्डिंग जो मैं, अ, लाइव सेशन रहेंगे उसके रिकॉर्डिंग का जो फोल्डर एक्सेस रहता है वो भी मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। सिंगल केविटी मोल्ड, ठीक है, इसके अंदर हम लोग कंप्लीट देखने वाले हैं। मल्टी केविटी मोल्ड सिंपली और साथ में थ्योरी भी देखेंगे। मल्टी केविटी मोल्ड के साथ जो भी हम लोग रनर और फीड एंगल कैलकुलेशन जो होती है, फीड रनर का डायमीटर कैसे डिसाइड करते हैं, गेट का जो डायमीटर है वो कैसे डिसाइड करेंगे, गेट का सिलेक्शन कैसे करेंगे, सभी चीज़ देखेंगे। स्प्लिट मोल्ड है, स्प्लिट मोल्ड के लिए जो ये स्प्लिट वाला मैकेनिज्म दिख रहा है ना आपको, इसको कैसे करेंगे हम लोग, ठीक है। स्लाइडर एंगल कैलकुलेशन के लिए स्लाइडर का एंगल कैसे कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। लिफ्टर मोल्ड, लिफ्टर, लिफ्टर के लिए लिफ्टर का एंगल कैसे डिसाइड करेंगे, ठीक है। इवन मोल्ड का जो मोल्ड बेस है उसका सिलेक्शन कैसे करेंगे, इवन हैस्को स्टैंडर्ड वगैरह क्या होता है, अनस्क्रूइंग मोल्ड के बारे में भी हम लोग इस कोर्स के अंदर देखेंगे, ठीक है। तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं। देखो इसके अंदर कुछ प्रोजेक्ट में भी बाद में आएंगे तो मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, ठीक है। ईडीएम, ईडीएम को भी ईडीएम इलेक्ट्रोड डिजाइन करना भी सीखेंगे, जो कि लास्ट हमारे एक दो लेक्चर रहेंगे वो ईडीएम के रहेंगे, ठीक है, जिसमें हम लोग ईडीएम इलेक्ट्रोड डिजाइन करना सीखेंगे किस तरह से ईडीएम, और मैन्युफैक्चरिंग एस्पेक्ट से, बेसिकली मैन्युफैक्चरिंग एस्पेक्ट से मोल्ड को समझना, टूल को समझना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। Complete mould design course on NX Unigraphics, तो टू प्लेट या कुछ प्रोजेक्ट है जो पूरा साथ में हम लोग कंप्लीट करेंगे, ठीक है। कुछ अगर एक दो प्रोजेक्ट है जो कंप्लीट नहीं हो पाएंगे वन मंथ के कोर्स में तो डोंट वरी, उसके लेक्चर्स जो रहेंगे वो लेक्चर आपके पास फोल्डर कोर्स में रहेंगे अवेलेबल, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो बताइए, कोई क्वेश्चन पूछना हो तो कोर्स से रिलेटेड ही कर क्वेश्चन पूछना है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। हाउ टू स्लाइडिंग, स्लाइडिंग के लिए बेसिकली हम लोग यूज करते हैं गाइड रेल का, ठीक है। स्लाइडिंग के लिए हम लोग यूज करते हैं गाइड रेल का, ठीक है। तो गाइड रेल क्या होती है वो मैं आपको बता सकता हूँ। बेसिकली गाइड रेल कुछ नहीं होती, गाइड रेल के ऊपर उसको हमको स्लाइड कराना होता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये वाला स्लाइडर है, ठीक है, जैसे कि मान के चलो ये स्लाइडर है, ठीक है, तो ये स्लाइडर है, तो ये स्लाइडर के लिए हमको गाइड रेल बनाना पड़ेगी। तो गाइड रेल बेसिकली कैसे होती है बता देता हूँ मैं आपको एक बार, ठीक है। देखो इस तरह से यहाँ से इसको मैं इस तरह से बना देता हूँ और अभी एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं आपको, ठीक है। चलिए इसको मैं आगे बढ़ा देता हूँ थोड़ा सा, ठीक है, इसको भी यहाँ से आगे बढ़ा देते हैं और इसको भी आगे बढ़ा देते हैं। यहाँ से इसको मैं एक बार क्लिक करता हूँ और इसको हॉरिजॉन्टल बना देता हूँ, ठीक है। देखो इसको कर देते हैं ओके, ठीक है, इसको कर देते हैं ओके। यहाँ से करते हैं इसको एक्सट्रूड और यहाँ से मैं सिंगल कर्व ले लेता हूँ, ठीक है, यहाँ से जीरो, ठीक है, इसको पूरा करना पड़ेगा। तो मैं काम करता हूँ, रीजन बाउंड्री लेकर इसको ख़त्म कर देता हूँ। अभी मैं सिर्फ आपको दिखा रहा हूँ एक रेफरेंस के लिए, ठीक है। यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ ज़ीरो और इसको कर देता हूँ ओके। यहाँ से भी रेफरेंस ले लेते हैं, यहाँ भी रेफरेंस ले लेते हैं, इसको कर देता हूँ मैं यूनाइट विथ दिस, ठीक है। अगर मैं इसको से सब्सट्रैक्ट कर दूँ तो देखो क्या दिखेगा आपको। इसमें से मैं इसको सब्सट्रैक्ट कर देता हूँ, यहाँ से इसको सब्सट्रैक्ट कर दिया और ओके। तो यहाँ से जो आपको ये दिखेगा ना, तो इसके अंदर बेसिकली स्लाइड करेगा। तो बेसिकली ये वाला जो पोर्शन रहेगा ना ऊपर वाला, तो ये एक गाइड रेल की तरह काम करेगा। इसको आप अलग से भी लगा सकते हो, ठीक है। चलो इसको अगर मैं यहाँ से स्लाइड कर दूं, देखो यहाँ से स्लाइड कर दूं तो इसके ऊपर ये आसानी से स्लाइड हो जाएगा, ठीक है ना। ये देखो इसमें आसानी से ये स्लाइड हो जाएगा, देखो ये, ठीक है। और इसको कर दिया ओके, देखो कंट्रोल जे, ठीक है। तो बेसिकली इसी को बोलते हैं गाइड रेल, ठीक है। तो गाइड रेल को हम ऊपर से कुछ अलग अलग से प्लेट लगा के बनाते हैं, ठीक है। How to slide, slide करने के लिए हम लोग स्प्रिंग मैकेनिज्म का भी इस्तेमाल करते हैं। और, अ, अ, जैसे फॉर एग्जांपल अगर, अ, वहाँ पर अगर, अ, एंगल अगर उसका ज़्यादा आता है, तो एंगल अगर ज़्यादा आता है तो उसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं, अ, अ, हाइड्रोलिक और न्यूमेटिक सिस्टम का, ठीक है। अगर उसको ट्रैवलिंग लेंथ हमको ज़्यादा देनी है तो, ठीक है। चलिए और कोई क्वेश्चन, और कोई क्वेश्चन पूछना है मुझे बताइए, ठीक है। तो चलिए दो मिनट और होने वाला हूं मैं, दो मिनट में आपको जो क्वेश्चन मुझसे पूछना हो आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। वन मिनट, ठीक है। ये पॉइंट्स में से पूछना हो तो पॉइंट में से पूछ सकते हो। क्वेश्चन पूछना चाहिए, क्वेश्चन अगर आप नहीं पूछोगे तो फिर कैसे काम चलेगा, बताइए। कोई क्वेश्चन पूछना हो तो इससे रिलेटेड, प्लास्टिक मटेरियल से रिलेटेड, डिफरेंस से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन पूछना हो तो पूछ सकते हो, ठीक है। चलिए दोस्तों फिर हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं, कल के दिन मिलेंगे। कल के दिन हम लोग करने वाले हैं एक कोर और cavity extraction for the may be एक, uh, एक कैरेट होती है, तो एक के कैरेट के लिए हम लोग करने वाले हैं। तो मैं आपको मे बी बता देता हूँ कौन सी के, के किसके लिए हम लोग करने वाले हैं। तो मैं एक काम करता हूँ, चलिए इस पर उसको सेव कर देते हैं, ठीक है। और यहाँ से इसको हटा देता हूँ मैं। और किसके लिए कोर और केविटी एक्सट्रैक्शन करने वाले हैं कल के दिन हम, मैं वो बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ से लिया एक, एक ट्रे है, इसको कर दिया मैंने ओके।
चलिए ये नजर आ रहा है आपको, यहाँ से मैं कर देता हूँ इसको, ठीक है। ये देखो, तो इसके लिए कल हम कोर और केविटी एक्सट्रैक्शन करेंगे। टाइमिंग रहेगा सिक्स पी एम कल के दिन, ठीक है। तो जो भी इंटरेस्टेड रहेगा वो ऑनलाइन आ जाइएगा, मैं आपको बता दूंगा। कोई भी क्वेश्चन वगैरह क्वेरी आएगी तो हम लोग बताएंगे। एक, एक घंटे का लेक्चर मैं लेने वाला हूँ कल के दिन फिर से, ठीक है। तो इसके बारे में कल हम लोग करने वाले हैं कोर और केविटी एक्सट्रैक्शन, और किस तरह से इसका कोर और केविटी एक्सट्रैक्शन करेंगे, किस तरह से इसकी पार्टिंग लाइन सिलेक्ट करेंगे, सरफेसिंग और सॉलिड का इस्तेमाल करेंगे, तो हम सभी चीज़ें इसके बारे में हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। चलो ठीक है, कोई क्वेश्चन क्वेरी है तो बताइए। सुपर चैट क्या है? सुपर चैट से आप मुझे सपोर्ट कर सकते हो, आपकी जो कमेंट्स है वो ऊपर आएगी एकदम, तो आप ले सकते हो सुपर चैट जो भी है, ठीक है। तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हो। अगर आपको मेरा लेक्चर अगर अच्छा लगता है तो आप मुझे सपोर्ट कीजिए, अगर मैं किसी की हेल्प कर रहा हूँ तो आप मुझे सपोर्ट कीजिए, ठीक है। आपकी अगर हेल्प हो रही है तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हो। बेसिकली वही सुपर चैट है, ठीक है। सुपर स्टिकर है, सुपर चैट है, देखो सुपर चैट आप ले सकते हो, ठीक है। तो जो भी आपका जो चैट रहेगा तो उसमें वो आपको ऊपर नजर आएगा, मतलब आपके जो मैसेजेस रहेंगे वो ऊपर नजर आएंगे, ठीक है। तो मैं आपका उसका रिप्लाई जल्दी कर सकता हूँ, ठीक है। तो इसके लिए आप सुपर चैट ले सकते हो, या तो आप ज्वाइन बटन का इस्तेमाल कर सकते हो, ठीक है। ज्वाइन बटन ले सकते हो आप चाहो तो, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ लेता हूँ, ठीक है। Do you like my lecture, ठीक है, बताइए, ठीक है। कोर्स की प्राइस कितनी है, नरेंद्र सिंह बोल रहे हैं। तो कोर्स की प्राइस के लिए आप क्या कर सकते हो, कोर्स की प्राइस के लिए आप कर सकते हो, आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए, नरेंद्र जी व्हाट्सएप पे मैसेज किए कीजिए, okay. Contact me on WhatsApp, ठीक है, plus nine one double eight seven one five double one nine seven five, ठीक है। तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो व्हाट्सएप पे, ठीक है। और बताइए क्या क्वेश्चन क्वेरी है आपकी, ठीक है। और पहली चीज, अगर आपको कोर्स अगर, अगर आपको चैनल अगर ज्वाइन करना है तो चैनल आप ज्वाइन कर सकते हो। मैं बता देता हूँ कैसे। यहाँ पर आप जाओगे टेक डिज़ाइन, सॉरी यूट्यूब पे जाओगे, यूट्यूब पे जाकर आप लिखोगे TechDesign Study, ठीक है। TechDesign Study लिखने के बाद आपको मिलेगा एक चैनल TechDesign Study, जो कि मेरा चैनल है। तो इस पे आप जाओगे ज्वाइन बटन, ज्वाइन बटन पे आप क्लिक करोगे तो आपको अगर कोई भी अगर लेवल लेना है, ठीक है, कोई भी मेंबरशिप अगर लेना है तो मेंबरशिप आप ले सकते हो, क्योंकि इसके अंदर मैं एडवांस वीडियोस डालता हूँ, तो सिल्वर से लेकर गोल्ड, डायमंड, सिल्वर, गोल्ड और डायमंड कोई सी भी मेंबरशिप आप ले सकते हो। तो इसमें आपको बेनिफिट्स मिलेंगे। गोल्ड डायमंड के अलग-अलग बेनिफिट्स हैं, गोल्ड के अलग बेनिफिट्स हैं, सिल्वर के अलग बेनिफिट्स हैं, ठीक है। अगर आपको अपना खुद का वीडियो अगर अपलोड करवाना है, आपका खुद का वीडियो चाहते हो कि आप अपना आपका खुद का वीडियो अपलोड हो जाए, तो डायमंड लेवल पे आप कर सकते हो। ऑनलाइन लाइव स्ट्रीमिंग में अगर आपको साथ में आना है तो भी आप कर सकते हो, ठीक है। चलिए बताइए, और कोई क्वेश्चन आपका, क्वेश्चन क्वेरी कुछ भी अगर हो तो आप मुझे मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है दोस्तों। तो कल के लेक्चर में फिर हम लोग मिलेंगे, ठीक है। तो कोई भी क्वेश्चन क्वेरी अगर आपकी रहेगी तो आप मुझे बताइएगा। यहाँ पर देख लेते हैं, और मैं आपको थैंक्स फॉर वॉचिंग लिख दूं, ठीक है। कि दोस्तों thank you thank you for so much for watching, ठीक है। तो कोई भी क्वेश्चन क्वेरी आप मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। और एक चीज़ है, वन मिनट, चलिए, तो कोर्स अगर ज्वाइन करना हो तो कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, जो भी आपको करना है, Nx Unigraphics करना है या फिर अच्छा एक और चीज़, सॉलिड वर्क का भी मैंने कोर्स स्टार्ट किया है। सॉलिड वर्क का अगर जो भी इंटरेस्टेड हो सॉलिड वर्क सीखने में, जो कि एडवांस लेवल का रहेगा, तो आप मुझे बताइए व्हाट्सअप पे, ठीक है, व्हाट्सअप पे मैसेज कर सकते हो उसका सिलेबस वगैरह गेट करने के लिए, ठीक है। चलिए तो अगले नेक्स्ट लेक्चर नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, जो कि कल का रहेगा। जैसा कि मैंने आपको बताया कल हम लोग इसके बारे में कोर और केविटी एक्सट्रैक्शन करने वाले हैं, ठीक है। चलिए ओके दोस्तों, बाय बाय।